नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel akhomes design में। दोस्तों आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं 25 बाई 30 इस साइज में बने हुए Plan के बारे में। ये Plan तीन साइड से मकान से घिरा हुआ है। हमारे एक क्लाइंट हैं, उन्हीं की रिक्वायरमेंट जो बेसिकली साउथ इंडिया के, के क्लाइंट हैं, उन्हीं की रिक्वायरमेंट पे हमने एक Plan को बनाया है दोस्तों। इसका फ्रंट जो है 25 फीट है और इसका जो विड्थ आगे से पीछे की जो दूरी है वो 30 फीट है। 25 बाई 30 में कंस्ट्रक्शन हुआ है। इसको हमने सिंगल स्टोरी ही Plan बनाया है दोस्तों। तो अगर आपको वीडियो देखना है तो छोटी सी वीडियो है, पूरी वीडियो जरूर देखें दोस्तों। वीडियो शुरू करने पर हमारे आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, हमारे चैनल को अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों। आप हमको फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम पेज पर भी फॉलो कर सकते हैं, उसका सारा कुछ कॉन्टैक्ट डिटेल डिस्क्रिप्शन में दिए दोस्तों। अगर और हाँ, अगर कोई आपकी रिक्वायरमेंट है, आप हमसे कोई मकान बनवाना चाहते हैं तो आप हमको कॉन्टैक्ट कर पाएंगे। सारा डिस्क्रिप्शन में मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है, वहाँ से जाके चेकआउट करके हमको कॉन्टैक्ट करें। तो ये बिना किसी देरी के इस वीडियो को डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले डिस्कस करते हैं इसका फ्रंट elevation. फ्रंट elevation की बात करें दोस्तों, इसका जो विड्थ है 25 फीट है। यहाँ सामने हमने ग्रीन एरिया बनाया है, ये आप देख सकते हैं, ये ग्रीन एरिया है, ये आप देख सकते हैं ग्रीन एरिया है। और आपके मकान का जो हाइट है हमने एक फीट ऊपर रखा है, ठीक है। यहाँ आपको रैंप बनाना है, हमने रैंप बनाया है। यहाँ से आपकी आप इसको as a parking area इस स्पेस को यूटिलाइज कर पाएंगे, ठीक है। ये आपका मेन गेट हो जाएगा। इधर साइड में आपका एक विंडो है, विंडो को ओपनिंग एक फीट हमने बाहर निकाला है, ठीक है। और ये वाला जो Design है आप देख सकते हैं, ये जो Design है इसको हमने क्या है 2 इंच बाहर करके निकाला है। आपकी जो वॉल है इसे 2 इंच बाहर किया है Design को, ठीक है। इसका कलर कॉम्बिनेशन आप देख लीजिए, व्हाइट कलर है, ठीक। और यहाँ पे हमने स्टेयर दिया है, स्टेयर यहीं जाके टर्न हो जाएगी, ठीक है। और ये वाला एरिया को हमने 2 फीट नीचे रखा है आपके स्टेयर के लेवल से, ठीक है। इसका वुडन टेक्सचर हमने इसको रखा है दोस्तों। और ये तीन चार पॉइंट इसमें दिए हैं स्क्वायर शेप में, तो ये Design का पार्ट है दोस्तों, ठीक है। और इधर रेलिंग की बात करें दोस्तों, तो यहाँ हमने एक जाल दिया है, डिजाइनिंग बाहर से लुक बेहतरीन आ रहा है। इस रेलिंग का इस पैटर्न पे आप Design करेंगे तो आपका लुक बेहतरीन आएगा। और ये आपका थोड़ा डिजाइनिंग का पार्ट है स्क्वायर में, और ये भी सेम डिजाइनिंग का पार्ट है। इस Design को हमने 2 इंच बाहर किया है। ये वाला Design आपका इस वाल से ये 2 इंच बाहर है, और ये वाला जो Design है ये एक एक इंच बाहर है। ये सारा Design का पार्ट है दोस्तों, ठीक है। और इधर की बात करें दोस्तों, तो यहाँ पर हमने स्टील का कास्ट आयरन का स्टील यूज किया है। यहाँ से इस तरीके से कॉन्सेप्ट Design के पार्ट है, इस तरीके से Design किया है दोस्तों। और ये वाला हिस्सा आपका रेक्टेंगल शेप में है, ठीक है। ये वाला रेक्टेंगल शेप में आप देख सकते हैं, ठीक है। इसी के हिसाब से आप इसको Design कर सकते हैं। और ऊपर की बात करें, ये आपकी रेलिंग है, इसको हमने रेलिंग को Design किया है इस पैटर्न में, आप देख लीजिए इसको किस कॉन्सेप्ट में। आपका जो ममटी रूम है, ममटी रूम की Design आप देख लीजिए, ये ममटी रूम है, ममटी रूम की जो बाउंड्री हमने इसको 2 फीट ऊपर रखा है, और जो इसकी बाउंड्री है आपकी जो स्लैब की है इसको 2.5 फीट ऊपर रखा है दोस्तों, ठीक है। और यहाँ पे बीच में आप देख लीजिए ये डिजाइनिंग पार्ट है, बीच में हमने कटआउट करके इसको रेलिंग को इस तरीके से Design किया है, इससे लुक बेहतरीन आ रहा है दोस्तों। यही सेम कॉन्सेप्ट इस तरफ भी है, इसको हमने Design करके दिया गया है दोस्तों। और ये सब डिजाइनिंग का पार्ट है टोटल। तो ये डिस्कस करते हैं इसका ग्राउंड फ्लोर दोस्तों।
तो ग्राउंड फ्लोर में आप देख सकते हैं दोस्तों इसको, ये आपका मेन गेट हो जाएगा, यहाँ से आप एंट्री कर जाएंगे। इसको आप एज आ थोड़ा छोटी मतलब बाइक वगैरह या फिर बाइक वगैरह यहाँ पे आप पार्क कर सकते हैं दोस्तों, और इसको एज अ बरामदा भी आप यूटिलाइज़ कर सकते हैं दोस्तों। ये वाला आपका स्टेप हो जाएगा। स्टेयर को हमने इस तरीके से Design किया है। स्टेयर की जो Design है आप देख लीजिए, हमने बॉर्डर के साथ इसको यूज किया है। चार इंच दोनों साइड बॉर्डर दिया है, बीच में मार्बल टाइल्स का बॉर्डर हमने ग्रेनाइट का यूज किया है दोस्तों। और ये आपका हॉल जो है, सॉरी बरामदा जो है, हमने टाइल्स के साथ, सॉरी ये स्टोन के साथ इस, इसको स्टोन कॉम्बिनेशन में इसको Design किया है। यहाँ पे आपका मेन गेट है, मेन गेट से आप एंट्री करेंगे, मेन गेट से आप एंट्री करेंगे। ये पूरा एरिया आपका डाइनिंग एंड लिविंग हॉल हो जाएगा। यहाँ सामने हमने किचन Design किया है, आप देख सकते हैं किचन की जो डिजाइनिंग है, ये किचन का रैक है, ये किचन का रैक है, इसको हमने ग्रेनाइट टाइल्स में Design किया है। और बीच में आप इसको वार्डरोब वगैरह के पैटर्न में इसको Design कर सकते हैं, कबोर्ड वगैरह इसमें बना सकते हैं छोटा सा, इसमें आप स्टोरेज के तरीके से आप इसको यूटिलाइज कर पाएंगे। और ऊपर वाला ये जो है ये Design आप देख सकते हैं, इसको ग्लास का हमने यहाँ पे यूज किया है, इसको भी एज ए स्टोरेज आप बना सकते हैं। इस किचन के वेंटिलेशन के लिए विंडो इस साइड लगाया है, यहाँ से जो भी हीट वगैरह होगी यहाँ से वेंटिलेट हो जाएगी। और इसका जो आप देख सकते हैं वॉल पे हमने टाइल्स वगैरह इस पैटर्न में लगाया है दोस्तों, तो आप भी इसी कॉन्सेप्ट पर Design कर सकते हैं। और ये इसका जो डाइनिंग एंड लिविंग हॉल है, इसको भी हमने विथ बॉर्डर के साथ यूज किया है, आप देख लीजिए इस तरीके से, ठीक है। और ये आगे आपका एक गेस्ट रूम है, गेस्ट रूम की वॉल पे हमने थ्री डी वॉलपेपर और ग्राउंड पे ग्रेनाइट टाइल्स विथ बॉर्डर के साथ यूज किया है। तो आप इस कॉन्सेप्ट पर Design कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है। और इस बेडरूम का जो वेंटिलेशन होगा यहाँ से सामने से विंडो से हो जाएगा। और ये इसका लिविंग हॉल का जो भी आपका डाइनिंग हॉल बोल सकते हैं या फिर हॉल बोल सकते हैं, इसका वेंटिलेशन इस विंडो से हो जाएगा। यहाँ पर हमने एक बड़ी सी विंडो Design किया है, ये ओटीएस रखा गया है, अभी हम आपको ऊपर Plan में बताएंगे दोस्तों ओटीएस का मतलब। यहाँ से अभी आप सिर्फ यही देख लीजिए, यहाँ से वेंटिलेशन इसका हो जाएगा। और ये आगे की बात करें दोस्तों तो ये आपका टॉयलेट बाथरूम है, एक, एक यहाँ पे दिया गया है, ये टॉयलेट बाथरूम है, इसका वेंटिलेशन यहाँ से हो जाएगा इसी डक्ट से। और आप देख सकते हैं वॉल पीस पे भी हमने टाइल्स वगैरह लगाए दोस्तों आपके टॉयलेट बाथरूम में, ठीक है। ये कॉमन टॉयलेट बाथरूम है और दो बेडरूम साइड में हमने दिए हैं दोस्तों। इसकी वॉल पे हमने थ्री डी वॉलपेपर और ये हमने कबोर्ड वार्डरोब यहाँ पे Design किया है दोस्तों, आप देख सकते हैं इस कॉन्सेप्ट पे। इस बेडरूम से अटैच हमने एक टॉयलेट बाथरूम दिया है, इसका वेंटिलेशन ये हमने एक दूसरा डक्ट दिया है, इसका वेंटिलेशन यहाँ से इस डक्ट से हो जाएगा। और ये दो विंडो प्रॉपर इस तरीके से यहाँ से वेंटिलेशन, इन दोनों बेडरूम का वेंटिलेशन यहाँ से हो जाएगा। और ये दूसरा बेडरूम है, इसकी वॉल पे आप देख सकते हैं थ्री डी वॉलपेपर और ये इसका वेंटिलेशन की विंडो यहाँ पे दिया गया है दोस्तों। तो ये आपको दूसरा वार्डरोब इस तरीके से Design किया गया है दोस्तों। तो इस तरीके से हमने ग्राउंड का अरेंजमेंट किया है, आप देख लीजिए किचन वगैरह आप इस तरीके से आप Design करेंगे तो आपको बहुत खूबसूरत लुक आ जाएगा। तो आइए डिस्कस करते हैं इसका स्लैब।
स्लैब में कुछ खास नहीं दोस्तों, ये स्लैब आपका ये जो हम बता रहे थे आपको O T S O T S में आपका यही रहेगा। ये इस तरीके से आपको जाल रखना पड़ेगा स्लैब में, यहाँ पे स्लैब की कास्टिंग नहीं होगी। यहाँ पे आप स्टील की ग्रिल लगा दीजिएगा, इससे आपका प्रॉपर वेंटिलेशन होता रहेगा, नेचुरल लाइट और वेंटिलेशन होता रहेगा ये दोनों साइड, ठीक है। और इसको बारिश के पानी के लिए आपको यहाँ पे थोड़ा कवर करना पड़ेगा दोस्तों, ग्रीन का जो पत्रा आता है, ठीक है। और ये आपका ममटी रूम हो गया। तो आइए अब डिस्कस करते हैं इसका टू डी Plan दोस्तों। टू डी Plan का आप एक स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं दोस्तों, ठीक है। अब इसको थोड़ा सा हम जूम कर लेते हैं, ठीक है। ये आपका मेन गेट हो गया। ये आपका बरामदे का जो साइज़ है सात फीट दो इंच इंटू नौ फीट का है। यहाँ से यहाँ तक का साइज़ सात फीट दो इंच और टोटल लेंथ इसकी हमने विड्थ इंटू लेंथ में पैटर्न रखा है। विड्थ सात फीट दो इंच, ये विड्थ हो गई और लेंथ इसकी ये हाइट, ठीक है। और ये स्टेप आपका इस तरीके से Design हो जाएगा। गेस्ट रूम का जो साइज़ है नौ फीट इंटू तेरह फीट का रखा गया है। इसका वेंटिलेशन की विंडो यहाँ पे डब्ल्यू वन डब्ल्यू इन सबको मतलब हम आपको आगे बताएंगे। डाइनिंग एंड हॉल का जो स्पेस का जो साइज है तेरह फीट एक इंच इंटू नौ फीट दस इंच का, ये आपका डाइनिंग एंड हॉल हो जाएगा। किचन का जो साइज है छः फीट इंटू सात फीट का है। बेडरूम वन का जो साइज है नौ फीट चार इंच इंटू नौ फीट, नौ फीट चार इंच विड्थ इंटू हाइट, ठीक है, इस, इस पैटर्न पर Design किया है। अटैच टॉयलेट बाथरूम का जो साइज है तीन फीट छः इंच इंटू छः फीट का है, थोड़ा छोटा है लेकिन ठीक ठाक स्पेस आपको मिलेगा दोस्तों। ये ओ टी एस का जो साइज है तीन फीट छः इंच इंटू दो फीट आठ इंच का। ये डब्ल्यू वन इंच का मतलब हम आपको आगे बताएंगे। ये मास्टर बेडरूम आपका हो जाएगा दस फीट इंटू नौ फीट का। और ये आपका कॉमन टॉयलेट बाथरूम तीन फीट नौ इंच इंटू सात फीट का। और ये ओ टी एस आपका हो जाएगा तीन फीट नौ इंच इंटू दो फीट छः इंच का। इस तरीके से यहाँ से इसका वेंटिलेशन हो जाएगा। तो ये सारा कुछ आप देख लीजिए। और ये थोड़ा सा हमने जो स्पेसिफिकेशन दिया है, आउटर वाला आपकी नौ इंच है, ये बाहर बाहर की जो भी वाल है नौ इंच है ये, और ये वाल ये, ये जो जिसमें विंडो लगा है ये वाला सेक्शन एल शेप में, ये भी नौ इंच का ही रखना है आपको। और डी वन मतलब डू टाइप वन, इसका जो साइज है तीन फीट इंटू छः फीट। डी टू मतलब डू टाइप टू, इसका जो साइज है ये, इस ये जो डोर है इसका जो साइज है दो फीट छः इंच इंटू छः फीट। डब्ल्यू मतलब विंडो चार बाई चार, विक मतलब वेंटिलेशन, इसका जो साइज है दो बाई दो। स्टेयर का विड्थ जो है हमने तीन फीट रखा है। स्टेयर का जो राइजर है सात इंच रखा है। स्टेयर का जो थ्रेड है जिस पे पैर रखते हैं उसको दस इंच रखा है। नंबर ऑफ स्टेप आपके अठारह है। हमने अपना कॉन्टैक्ट नंबर दिया दोस्तों seven double zero seven six three eight zero six seven. तो अगर आपकी कोई रिक्वायरमेंट है तो आप हमको डायरेक्टली कॉन्टैक्ट कर सकते हैं दोस्तों। तो ये है मेरा Plan दोस्तों। अगर ये आपको वीडियो बहुत पसंद, पसंद आया हो दोस्तों तो इसे अपने तक प्लीज़ सीमित ना रखें, इसे दोस्तों या फिर जिसको भी कंस्ट्रक्शन की रिक्वायरमेंट है, जो भी मकान बनवाना चाहते हैं उनको जरूर रिकमेंड करें दोस्तों। तो आशा करते हैं वीडियो आपको बहुत पसंद आएगा और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ हमारे चैनल akhomes design को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों। Thank You दोस्तों।